Hello everyone, welcome back to my channel kids learning fun. आज हम डिस्कस करने वाले हैं class first math worksheet. Class first से रिलेटेड सभी सब्जेक्ट्स की वर्कशीट्स को चेक करने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। चैनल पे विजिट करने के बाद आपको प्लेलिस्ट सेक्शन में जाना है, जहां पे आपको क्लास वाइज, सब्जेक्ट्स वाइज सभी worksheets and test paper available हो जाएंगे। सो सभी वर्कशीट्स एंड टेस्ट पेपर को चेक करने के लिए आप चैनल पे ज़रूर विजिट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज की वीडियो अगर हेल्पफुल लगती है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। साथ ही अगर आपके रिलेटिव्स में, फ्रेंड्स में कोई भी बच्चा क्लास 1 में पढ़ता है तो आप ये वीडियो उनके साथ शेयर कर सकते हैं। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। So first question we have, use correct sign greater than, lesser than और इक्वल टू। तो यहाँ पे हमें कुछ नंबर्स दिए गए हैं, बच्चों को हमें greater than, lesser than and equal to की साइन लगाने के लिए बोलना है। तो यहाँ पे पहला नंबर हमें दिया गया है 24 एंड 32। सो बच्चों बड़ा नंबर कौन सा होगा हमारा? 32। तो इसकी तरफ हमारा जो साइन है वो इस तरीके से लगेगा। नेक्स्ट नंबर है हमारा 50 एंड 50, यानी यहाँ पे 50 टॉफीज हैं, यहाँ पे भी 50 टॉफीज हैं, दोनों इक्वल टॉफीज हैं, तो इक्वल टू का साइन यहाँ पे लगेगा। आप बच्चों को एग्जाम्पल्स के थ्रू भी बता सकते हैं। 29 एंड 92, यहाँ पे 29 नंबर दिया गया है, इसका रिवर्स नंबर है 92, तो 92 नंबर हमारा बड़ा है, तो हमारा साइन आएगा ग्रेटर देन का इस तरफ। 26, 62, 62 is greater number. 49, 49, both number जो है वो इक्वल है, तो यहाँ पे सिग्नेचर आएगा इक्वल टू का। 56, 58, तो नंबर हमारा कौन सा बड़ा है, 56 या फिर 58? 58 नंबर बड़ा है। देखो यहाँ पे टेंस की प्लेस पे तो है 5 5 और वंस की प्लेस पे है 6 और 8 नंबर, तो 8 नंबर हमारा बड़ा है, तो साइन आएगा हमारा इस तरीके से। 89, 100, 100 is a greater number. 22 and 84, 84 जो है वो ग्रेटर नंबर है और 22 हमारा स्मॉलर नंबर है। तो यहाँ पे हमारा जो पहला क्वेश्चन था, use correct sign greater than, lesser than और इक्वल टू को हमने बहुत ही अच्छे तरीके से समझ के कंप्लीट कर लिया है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा फिल इन the blanks. तो यहाँ पे हमें कुछ एडिशन के, कुछ सब्ट्रैक्शन के और कुछ मल्टीप्लिकेशन के सम दिए गए हैं, तो इनको हमें चेक करना है, then इनको हमें फिलअप करना है। सो बच्चों पहला क्वेश्चन है हमारा 2 + 9। 2 + 9 को हमें ऐड करना है, यानी एडिशन करना है, तो 9 + 2 होता है 11। 4 + 4, 4 + 4 equals to 8। 8 - 2, 8 - 2 equals to 6।
5 plus 4, 5 plus 4 equals to 9। 2 9 ज़ा 18, क्योंकि यहाँ पे आ गया हमारा टेबल, तो 2 का टेबल बच्चों को 9 तक पढ़ना है, तो आंसर आएगा 1 8 18। Next question we have 3 multiply by 8, यानी कि यहाँ पे है 3 का टेबल, 3 8 ज़ा 24। 9 माइनस 9, देखो बच्चों हमारे पास कोई चीज़ है जो काउंट में 9 है, उसमें से 9 हमने माइनस कर दी, यानी कि किसी और को दे दी, तो आंसर बचा हमारे पास 0। 4 मल्टीप्लाई बाय 4, ये भी टेबल है, तो 4 4 ज़ा 16, 5 6 ज़ा 30। लास्ट क्वेश्चन है हमारा सब्ट्रैक्शन का, तो 10 माइनस 8, 10 में से जब हम माइनस 8 करेंगे तो आंसर आएगा 2। So next question we have arrange in ascending order. तो यहाँ पे हमें कुछ नंबर्स दिए गए हैं, इन नंबर्स को हमें असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना है। असेंडिंग ऑर्डर का मतलब क्या होता है बच्चों? असेंडिंग ऑर्डर का मतलब होता है कि छोटे से बड़ा नंबर, यानी कि स्मॉलेस्ट टू बिगेस्ट नंबर। तो यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो हमारा सबसे स्मॉलेस्ट नंबर है 15, तो यहाँ पे हम लिखेंगे 1 5 15। Then next number है हमारा 29, उसके बाद आएगा 34, इसके बाद नंबर आएगा हमारा यहाँ पे 62 एंड लास्ट में नंबर आएगा हमारा 93। इसी प्रकार से हमें नेक्स्ट क्वेश्चन भी करना है। तो सबसे स्मॉलेस्ट नंबर हो गया हमारा यहाँ पे 4, then 9, उसके बाद आएगा बच्चों 1 2 12 44 एंड लास्ट में है 69। तो यहाँ पे हमने करे हमारे असेंडिंग ऑर्डर के नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा अरेंज इन डिसेंडिंग ऑर्डर, यानी कि यहाँ पे जो नंबर्स दिए गए हैं उनको डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना है। डिसेंडिंग ऑर्डर का मतलब होता है बिगर टू स्मॉलेस्ट नंबर, यानी कि ग्रेटेस्ट टू स्मॉलेस्ट नंबर। तो यहाँ पे सबसे बड़ा नंबर है हमारा 100, then आएगा 37, उसके बाद है हमारा यहाँ पे 11। जो सेम नंबर्स दिए गए हैं वही नंबर आएंगे हमारे यहाँ पे 9 एंड 2। नेक्स्ट नंबर हमें यहाँ पे दिए गए हैं उसमें है सबसे बड़ा नंबर 112, उसके बाद आएगा हमारा 112 के बाद आएगा 68, then 50 50, then आएगा 22 एंड लास्ट में आएगा 6 नंबर। तो यहाँ पे भी हमने असेंडिंग ऑर्डर डिसेंडिंग ऑर्डर के क्वेश्चंस को कंप्लीट कर लिया है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा राइट the numbers, यानी कि यहाँ पे हमें कुछ सेंटेंसेस दिए गए हैं, इनको हमें नंबर्स में लिखना है। तो पहला है हमारा 5 tens and 5 ones is, 5 जो है वो टेंस की प्लेस पे है और वंस पे है 5, तो आंसर आ गया 55। 8 tens and 3 ones, तो यहाँ पे लिखेंगे हम 83। नेक्स्ट में आएगा 6 tens and 4 ones 64, 4 tens and 4 ones यानी 44।
7 tens and 1 ones, तो यहाँ पे आएगा आंसर हमारा 71। तो ये जो भी हमें दिए गए थे उनको हमने नंबर्स में लिख दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा फ्रैक्शन का। तो यहाँ पे हमें कुछ पिक्चर्स जो हैं वो ड्रॉ करके दी गई हैं। तो क्वेश्चन हमें दिए गए हैं, अकॉर्डिंग टू that हमें उनको कंप्लीट करना है। सो फर्स्ट फ्रैक्शन में हमें दिया गया है शेड हाफ 1/2। तो इसमें हमें क्या करना है, जो हमें सर्कल दिया गया है उसका हाफ पार्ट होता है 1/2, तो उसको हमें शेड करना है। आप किसी भी कलर से बच्चे से उसको करवा सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे दिया गया है 1/3। तो यहाँ पे जो 3 शेप्स दी गई हैं उसमें से हमें क्या करना है, जो 1/3 है उसको हमें कलर करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें दिया गया है शेड 1/4। तो फ्रैक्शन में क्या होता है, जो भी दिया जाता है उसके अकॉर्डिंग हमें करना होता है। तो 1/4 का मतलब हो गया 1/4 जो है उसको हमें यहाँ पे शेड करना है। सो अकॉर्डिंग टू शेड्स जो हमें दी गई हैं उसके अकॉर्डिंग हमें यहाँ पे फ्रैक्शन के क्वेश्चन को कंप्लीट करना था, तो वो हमने यहाँ पे कर लिया है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन हमें यहाँ पे दिया गया है कंप्लीट the sentences. तो यहाँ पे पहले हमें इनको रीड करना है, then यहाँ पे उसका आंसर लिखना है। सो फर्स्ट क्वेश्चन हमें यहाँ पे दिया गया है the more than 8 is, the more than 8 is, यानी कि 8 में अगर हम 1 मोर ऐड करते हैं तो कितना आंसर आएगा, आंसर आएगा यहाँ पे 9। 4 मोर देन 5 is, यानी 4 में अगर हम 5 को ऐड करेंगे तो अगेन आएगा 9। 8 मोर देन 2, 8 में जब 2 ऐड करेंगे तो आएगा 1 0 10। 4 मोर देन 11, 11 में अगर हम 4 ऐड करेंगे तो आएगा 15। 6 more than 2 8, 5 more than 5 is 1 0 10। So next question है हमारे यहाँ पे मेंटल मैथ का। सो फर्स्ट क्वेश्चन है what is 4 multiply by 5। जहाँ पे मल्टीप्लिकेशन का क्वेश्चन आ जाता है इसका मतलब वो टेबल का आ रहा है क्वेश्चन। तो 4 5 बच्चों होता है 2 0 20। Write 62 in numbers. तो 62 को हमें नंबर्स में लिखना है, तो आंसर लिखेंगे हम 6 2 62। Which number is multiple of 2। 2 का मल्टीपल कौन है? 2 का मल्टीपल वही नंबर हो सकता है जिसके लास्ट में इवन नंबर हो। तो यहाँ पे इवन नहीं है, ऑड है, इवन है, ऑड है, ऑड है। तो 24 is the multiple of 2। What is 42 divided by 2। 42 को अगर हम 2 से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा बच्चों? यहाँ पे हम एक बार साइड में करके देख लेते हैं। 42 और 2, 2 2 ज़ा 4, यहाँ आ गया 0, तो 2 को हम यहाँ पे नीचे उतार लेंगे, तो 2 1 ज़ा 2, तो यहाँ पे आ गया 0। तो it means 2 का अगर हम 42 को डिवाइड करते हैं 2 से तो आंसर आएगा हमारे यहाँ पे 21। Which number comes after 26? 26 के बाद आता है 27। सो आज हम लोगों ने डिस्कस किया है class 1st maths worksheet. अगर ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना है, आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है और मोर वीडियोस को चेक करने के लिए बेल नोटिफिकेशन पे जाकर के आप ऑल पे क्लिक कर दीजिए, ताकि इन फ्यूचर जितनी भी वीडियोस आने वाली हैं उनका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए और आपको हेल्पफुल वीडियोस मिल सके। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you.